हाय नमस्कार इंडिया, कैसे हो आप लोग? मैं हूं आपका अपना DR NAVNEET KALRA और संडे बीत चुका है, मंडे आ चुका है, लेकिन कोविड के पेशेंट कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं, स्पेशली हमारी दिल्ली में। दिल्ली की लंका लगी हुई है। लेकिन मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कुछ ऐसी बात जो आपके शायद काम आ जाए। और कोविड में जो सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन होती है लंग्स की वजह से होती है, और निमोनिया बहुत सारे लोगों को हो जाता है, लेकिन उनको पता ही नहीं चलता कि हमें निमोनिया हो चुका है। और यही निमोनिया आगे चल के खतरनाक रूप धारण कर लेता है, जिसको बोलते हैं ARDS, जहाँ पे पेशेंट फिर वेंटिलेटर पे चले जाते हैं और कई बार पेशेंट बचाए भी नहीं जा सकते। तो आज मैं बताऊंगा आपको मोटा मोटा कोविड सिम, जब कोविड होता है तो निमोनिया के क्या लक्षण होते हैं। अगर आपको ये पता चल जाए तो आपको थोड़ा सा आसानी हो जाएगी अपने आप को सही डायरेक्शन में जाने की। देखो, कोविड निमोनिया, जनरली निमोनिया के जो सिम्टम होते हैं वो भी कोविड निमोनिया के भी कुछ ऐसे ही होते हैं, लेकिन अगर आपको ये सिम्टम है इसके बारे में अलग से बताऊंगा, पहले बता देता हूँ क्या-क्या सिम्टम होते हैं। फीवर, फीवर, चिल्स, ठंड लगना, खांसी, स्पेशली ड्राई कफ, सांस लेने में दिक्कत, थकान और छाती में भारीपन, छाती में दर्द, सांस लेने पे दर्द, डीप ब्रीदिंग करने पे दर्द, और ठीक है, तो ये मोटे-मोटे सिम्टम हैं। लेकिन फीवर पे ऊपर मैं आऊँगा। अगर आपका फीवर शुरू में जैसे 100 आया, फिर 101 हो गया, 102 हो गया, अगर फीवर 101 से ऊपर चल रहा है, 3-4 दिन हो गए हैं, तो आप समझ लो कोई गड़बड़ आपके साथ है। स्पेशली अगर आपको अंडरलाइन कोई बीमारियां हैं। आप ये भी सोच लो कि अगर आपको पहले से कोई बीमारियां हैं, जैसे कि आपको, अ, कोई किडनी की प्रॉब्लम है, आपको सांस की प्रॉब्लम है, एस्थमेटिक हो, आपको शुगर है, आप इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ हो, आप स्टीराइड ले रहे हो, तो अगर आपका फीवर नहीं जा रहा है तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कहीं ऐसा तो नहीं कि निमोनिया हो गया हो। ठीक है, एक तो ये है कि फीवर अगर 101, 102 तक जा रहा है और नहीं उतर रहा है, बार बार क्रोसिन पैरासीटामोल आपको लेनी पड़ रही है, डोलो लेनी पड़ रही है, बड़े सारे नामों से आती है, तो समझ जाओ भाई कोई गड़बड़ है। नंबर एक। नंबर टू, थकान बहुत ज़्यादा हो रही है, खांसी तो है लेकिन थकान इतनी है कि बंदा खड़ा भी नहीं हो पा रहा है, तो भी ये सिम्टम हो सकता है। ठंड लग रही है तो सिम्टम हो सकता है। लेकिन आपको पता कैसे चलेगा ऐसे कौन से दो चीज़ें हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है जो आपको चेक करनी है। फिर आऊँगा, एक फीवर, दूसरा आपकी ऑक्सीजन जिसको आप बार-बार चेक करते रहें, तीसरा सांस लेने में दिक्कत। ये तीन चीज़ें चेक करते रहें। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें ऑक्सीजन। कई बार मैंने ये भी देखा है माइल्ड निमोनिया में, हल्के फुल्के निमोनिया में ऑक्सीजन नॉर्मल भी रहती है। सच बता रहा हूँ, ऐसा अभी मेरे एक पेशेंट के साथ हुआ जो डायबिटिक हैं, उनको ऑक्सीजन 96-97% आ रही थी, लेकिन उनका फीवर नहीं जा रहा था। जब मैंने एक्सरे कराया तो एक्सरे में निमोनिया आ गया, सीटी में कराया तो निमोनिया आ गया, ठीक ठाक निमोनिया था, मॉडरेट निमोनिया था।
तो आप देखिए कि ऑक्सीजन नॉर्मल है लेकिन फिर भी उसको निमोनिया हो गया। तो खाली एक आ, ये कोई डायरेक्ट कोरिलेशन ऑक्सीजन का और निमोनिया का संबंध इतना गहरा नहीं है। आपको हर चीज़ देखना पड़ेगा कि ऑक्सीजन नॉर्मल होते हुए भी पेशेंट को निमोनिया हो सकता है, ये मेरा कहने का मतलब है। क्योंकि आप ऑक्सीजन चेक करते रहोगे और आप कहोगे जी मेरा ऑक्सीजन ऑक्सीमीटर में तो ऑक्सीजन ठीक आ रही है तो मुझे तो कुछ है नहीं। सर बाकी सिम्टम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, हर सिम्टम की इंपॉर्टेंस है। अगर आपको इतनी थकान हो रही है और फीवर फीवर अगर 101 से नीचे नहीं जा रहा है तो ये भी कोविड निमोनिया का सिम्टम हो सकता है। और सांस लेने में दिक्कत है, छाती में दर्द हो रहा है सांस लेने से, तो ये भी सिम्टम हो सकते हैं। बेसिकली अगर तीन चार दिन के बाद आपको लग रहा है कि मैं ठीक नहीं हूँ, कुछ प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, कुछ वीकनेस बहुत बढ़ती जा रही है, तो ऑक्सीजन फिर भी नॉर्मल आ रही है, तो दोस्तों इसका मतलब कोविड निमोनिया हो सकता है। In spite of that you are having normal oxygen saturation. अंग्रेजी में बोल दिया ना, बीच बीच में बोल देता हूँ। तो ऑक्सीजन और अगर कम हो गई है, 94 से कम आ रही है, तो वो तो फिर एक क्लियर कट इंडिकेशन है ही है। लेकिन मेरा कहने का मतलब था नॉर्मल ऑक्सीजन होते हुए भी आपको निमोनिया हो सकता है, माइल्ड टू मॉडरेट निमोनिया हो सकता है। और अगर इसको टाइम पे ठीक ना किया जाए, टाइम पे ट्रीटमेंट ना दिया जाए, तो ये कन्वर्ट हो सकता है ARDS में, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, जो कि एक भयानक प्रॉब्लम होती है, जो कि एक लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम होती है जिसमें इंसान की जान भी जा सकती है। 10% लोग होते हैं जो सीरियस हो जाते हैं, 5% ऐसे लोग होते हैं जो क्रिटिकल हो जाते हैं। क्रिटिकल मतलब जिनको वेंटिलेटर की जरूरत भी पड़ सकती है। तो ये था मेरा एक छोटा सा आपको बताने का तरीका। और दूसरा ये कि निमोनिया ठीक होने में कितना टाइम लगता है। भाई निमोनिया ठीक होने में दो हफ्ते से लेकर छः हफ्ते तक लग सकते हैं किसी को भी। और ये देखा गया कि 60% पेशेंट जब छुट्टी करते हैं निमोनिया की, थोड़ा बहुत उनका अंश रह जाता है, ठीक होने में रिकवरी में टाइम लगता है। और टेस्ट क्या है? टेस्ट है सिंपल चेस्ट एक्सरे, एक्सरे और CT scan, CT chest, HRCT chest और चेस्ट एक्सरे। जो लोग सीटी स्कैन नहीं करा सकते हैं वो एक्सरे करा के जरूर देख लें। तो आ, इनके अलावा और भी टेस्ट होते हैं, इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स होते हैं, वो मैं पहले भी बता चुका हूँ, एलडीएच करा लो, सीआरपी करा लो, सीबीसी करा लो, है ना, वो सब अलग चीज़ है। लेकिन मेरा कहने का मतलब सिर्फ आज एक ही पॉइंट पे आप नोट करिएगा, मैं ये बता रहा हूँ कि ऑक्सीजन नॉर्मल होते हुए भी आपको निमोनिया हो सकता है, बस इतना बताना था। तो डरना नहीं है, मिलके ये फाइट हम साथ साथ लड़ेंगे। और देखो तुम्हारे सामने बंदा हाजिर है, परवर बंदा परवर, क्या था वो गाना, मैं भूल जाता हूँ। चलो हिम्मत मत हारो, बस इतना ही बोलूँगा, ठीक है। और रोना नहीं है, अगर हो जाए रोना नहीं है, साथ एक दूसरे का खोना नहीं है। तो चलते चलते आज एक गाना बहुत दिनों बाद गा रहा हूँ। रोना रोना कभी नहीं रोना, चाहे टूट जाए कोई खिलौना खिलौना, ला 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 ला। रोना रोना नहीं है दोस्तों, ठीक है, ज़िंदगी रोने का नाम नहीं है।
और मजबूती से डट रहो, लेकिन हवा में भी मत रहो, होश में रहो, चलते रहो, लेकिन होश में रहना है, ज़्यादा हवा में नहीं उड़ना है, क्योंकि अभी कोरोना गया नहीं है। स्पेशली हमारी दिल्ली में इस समय बहुत पीक पे है, आपको बहुत सावधान रहना पड़ेगा। अपने बिना किसी कारण के घर से ना निकले, फिर आपसे बोल रहा हूँ थैंक यू वेरी मच मैं मेरे इस गाने को झेलने के लिए, और थोड़ा सा और झेलना हो तो मुझे सब्सक्राइब कर दें, मैं आपका बहुत बहुत आभारी रहूँगा। थैंक यू वेरी मच. आपका अपना DR NAVNEET KALRA।